इस्टोलाजी सिंप्लिफाइड में आपका स्वागत है जोती सला में आज बात कर रहे हैं कि कुंडली का जो आठों भाव होता है उसके बारे में हम संचीज जानकारी देने का प्रेटने करेंगे देखते हैं इसको इसको देखते हैं उसको यहां से देखा जाता है और किस तरके मरत्य आपकी होगी वह संभावित किस तरक के कारण हो है उसको देखा जाता और कालपुर जो आठी रासी है है जिसके रहिष्य की राष्य बहत Bj sortir कि पहलेता है कि हमकी जो आपके महत्रों और जह उसको भी देखा जाता है मंगल जो है इसका पकृत्ति कारक हुआ तो मंगल को महाइं पकरति कारक के रूप मिलेंगे क्यों के आठर बापा स्वामें जो है वर्षिक्रासिका मंगल है यहां ब्रस्पति और सूर की जो इस्तिति बनती है तो उनके लिए अच्छा घर बताया गया है तो इस तरह से आप इनको ऐसा भी देख सकते हैं यहां जो टास्परमेशन सोगरा जो रहता है उसके लिए देखा जात है जब भी इसकी दर्शा चल वो होती है तो आपको अचानक आपका बतलाओ आप में देखा जाएगा और उसमें टास्परमेशन होगा आपका इस तरह से इसको देख सकते हैं तो यह धन के साब सो भी देखा जाता है कि जो धन की व्रद्धी है यह कमी है यह अचानक जो लाब भी हो सकता है हानी भी होता है शेर धन जो होता है जिसे अचानक का लाब प्राप्त होता वो है कि विरासत देखी जाती है बीमा से जो प्राप्त राशी होती है उसको यहां से देखते हैं तिस तरह से आठ्वा घर जो है यह बहुत ही महत्मून घर होता है जब भी जो टांस्फरमेशन के बात करते हैं इसको यहां से देखते हैं तो बहुत से भाग में उतार चड़ाओ को यहां से देखा जाएगा अचानक बदलाओ जो होता है जो चेत्र आपको जो कारेशेत्र में है उसमें अचानक अगर इसका संबंद दसंभावस होगा तो अचानक यह आप यहां से देख सकते हैं भाग के बारे में जैसा बताया कि यहां पर गरों के अच्छी स्थिति होगी तो भाग में अत्यातिक वरती भी दिखाई जा सकती हैं तो यहां प्रतिकुल अनुकुल सब प्रतितियों को देखा जाता है और आपके जहन कुल्णी में अगर सुप गरों का पभाव होगा तो उसका उपाए करना पड़ेगा आपको और तो के सब्सक्राइब करना अगर अकर प्रभावित हो रहा है तो आपको कारीच रहें पर अनुसार लेकार पर जो कार्तव नुसार जीटा है जोतिस्री है जोतिस में जाना चाहिए आपको साइंटिस्ट होना चाहिए या कुछ भी चीज का गहरा द्यन करते हैं वो गहराई में जाने के लिए बात करता है और मांसिक सांती के लिए भी यह बहुत अच्छा है यहाप अगर आध्यात्म के और जुड़ेंगे तो आपको म कभी-कभी पुरानी जो अंदसाद सबरू होगी तो कोई बीमारी है वह पकट हो सकती है और वह है यहां से जो अकॉल साइंस को भी देखा जाता है तो आपको उसमें भी प्रेक्टिस आप करेंगे तो यह भाव एक्की होगा तो आपको इसमें सहता करेगा तो आप्रादिक जो डंड है सजा है या जो कानून कोई जो अस्टमभावागा प्रभावित होता है तो आपको जो CBI और इस तरह के जो छेत्र है गोर्मेंट के उसमें आपको जावब करना चाहिए जिससे उसका सही तो आपने देखा कि आठमभाव को में है जो है जो आप करेंगे जो करें वो हो सामाने लोगों से लिए रिक्त खांव वह आपने को प्रब्त होगा तो आप को इस तरह से आप देख सकते है अपने कुल्डी में कि आठोंबाव एक्टू है तो आपको सुभूत कारी करना चाहिए खनन में जाना चाहिए खनीज में पुरात्वत विभाग में ऐसी जो गोपनी चीजें हैं गौर्मेंट के कारी छेतर जिसमें गोपनीता रखी जाती है उसमें आप अपना केरियर होगे दिखाया गया है अग्यार की दरा है तौट आप अध्द्यात्मिक जीवन का अपनाई है और भोतिक वाग को छोड़ी है और आपको भोतिक वाग से दूर करेगा एक्टूर जुड़ेगा तो अगैट्वाव से जो बी निगेटिव इपेक्ट है वह आपको नहीं प्राप्त होंगे तो इस तरह से आपने जाना कि आपको कुंडली में अस्टमभाव एक्टू है अस्टमभाव की दसा चल रही है और उनका जिन भावों से संबंद हो रहा है उनके कारत्तों को अपनाएंगे तो आपको विशेश लाप प्राप्त होगा और अस् स्टमभाव की दसा चलती है तो यह आप अपने कुंडली में अच्छ जानकारी देखके कि किस तरह से उसका आप अपना जीवन उपयोग कर सकते हैं और अच्छे रिजल्ट प्राप कर सकते हैं आपको इस तरह तो वीडियो देखना चाहते हैं हमारी जो चैनल एस्ट्राइ प्राइट्ड यदिंव मिलाभ उठाइए आपको हमने चैनल पलंचे रहे तो हमारी में को सब्सक्राइब कीजी वीडियो को लाइक कीज Arctic आपने चैनल प्राइब आपका बहुत बहुत दन्यफाद